अमेठी सीट को लेकर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी में नहीं हो पा रहा समझौता। इलाके के कद्दावर कांग्रेस नेता संजय सिंह का ऐलान, अमेठी से पत्नी अमिता जरूर लड़ेंगी चुनाव। समाजवादी पार्टी ने गायत्री प्रजापति को अमेठी से बनाया है उम्मीदवार। सी एम अखिलेश खुद उनके लिए जनता से मांग चुके हैं वोट। कांग्रेस उपाध्यक्ष Rahul Gandhi आज यूपी में तीन तीन रैलियां करेंगे। अलीगढ़, शामली, मथुरा में करेंगे सभा संबोधित। ग्यारह फरवरी को यहां होगा मतदान। Akhilesh Yadav की आज फिरोजाबाद में होगी चुनावी रैली। फर्रुखाबाद और आगरा में गरजेंगी Mayawati. फैजाबाद में BJP के फायर ब्रांड नेता विनय कटियार ने अयोध्या में मंदिर की हिमायत नहीं करने वालों को बताया अराजक। बोले ऐसे लोगों ने देश को किया तबाह। Kanpur में राहुल अखिलेश गठबंधन का दिखा अलग नजारा। अखिलेश का भाषण खत्म होते ही मैदान से निकलने लगे समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता। Kanpur में राहुल मंच से बोलते रहे और मैदान खाली होता रहा। कुछ लोगों ने साफ कहा अखिलेश का ही भाषण सुनना था, कुछ ने की बहानेबाजी।
और आगे भी।
गाजियाबाद के मोदीनगर में मुलायम और मोदी पर जमकर बरसे आर एल डी अध्यक्ष अजीत चौधरी। गन्ना किसानों की खस्ताहाली को बनाया मुद्दा। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने यूपी में कांग्रेस एस पी के गठबंधन को नालों का गठजोड़ बताया, को कलंकित न करें राहुल। यूपी BJP अध्यक्ष Keshav Prasad Maurya ने यूपी को बीमार प्रदेश करार दिया। इलाज से एस पी बी एस पी मुक्त बनाने की लगाई गुहार। Mayawati अखिलेश पर कसा तंज। Keshav Prasad Maurya बोले जो बाप का नहीं हुआ वो जनता का भी नहीं होगा। नोटबंदी के बाद Mayawati के हाथी को बताया। हापुड़ में रैली के दौरान ऊर्जा मंत्री पीयूष गोयल बोले बिजली चोरी से बढ़ रही है दरें, नोटबंदी के फैसले पर दी सफाई। मथुरा में एक और हार के फक्कड़ बाबा ने भरा पर्चा, सोलह बार मिल चुकी है हार। फक्कड़ बाबा के मुताबिक गुरु ने बीसवीं बार नामांकन करने पर जीत का दिया है आशीर्वाद। यूपी के पीलीभीत में कुंवर गांव के लोगों ने आदमखोर बाघ नहीं पकड़े जाने पर मतदान के बहिष्कार का किया ऐलान। बाघ ने कल भी शख्स को मार डाला, चार महीने में चार लोगों की जान ले चुका है। बी एम सी चुनाव को लेकर BJP शिवसेना में खींची आरोप प्रत्यारोप की तलवार। BJP ने शिवसेना पर कांग्रेस से मैच फिक्सिंग का लगाया आरोप। BJP नेता आशीष शेलार के मुताबिक बी एम सी के बयालीसवें वार्ड पर कांग्रेस शिवसेना की है फिक्सिंग, दोनों ने एक दूसरे का रखा ख्याल। उद्धव ठाकरे ने पी एम मोदी पर बोला बोला बड़ा हमला। नोटबंदी में महिलाओं किसानों पर शक का लगाया आरोप, बोले उनकी बचत को चोरी और उन्हें चोर समझा गया।
उद्धव ने पीएम मोदी से किया सीधा सवाल, अगर किसान और महिलाएं चोर थीं तो क्या पीएम चोरों के हैं प्रधानमंत्री? करने वाले बने। रविशंकर प्रसाद ने तीन तलाक को बताया कुप्रथा, बोले ये नहीं हो सकती मजहब का हिस्सा।
नारी न्याय, नारी गरिमा।
तमिलनाडु की नई सीएम बनेंगी जयललिता की सबसे करीबी शशिकला, विधायक दल की नेता बनी शशिकला। मुख्यमंत्री पनीरसेल्वम ने रखा शशिकला को नेता बनाने का प्रस्ताव, मुख्यमंत्री पद से भी दिया इस्तीफा। शशिकला आठ या नौ फरवरी को ले सकती हैं शपथ। जयललिता की भतीजी दीपा माधवन ने aajtak से खास बातचीत में शशिकला की ताजपोशी पर की टिप्पणी, सेना के तख्ता पलट से की तुलना। लाहौर में बड़े पैमाने पर जुटे आतंकी संगठन जमात उद दावा के सदस्य, कश्मीर में आजादी के नाम पर आग भड़काने का दिखा मंसूबा, हाथों में दिखा आतंकी का पोस्टर। पाकिस्तान में पांच फरवरी को तहरीक इंसाफ के बैनर तले जमात उद दावा के सदस्यों ने भारत के खिलाफ रची साजिश, कई जगह पर निकाली रैलियां। लश्कर तैयबा कश्मीर कारवां कार्यक्रम के तहत सेट करेगा हिंदुस्तान के खिलाफ एजेंडा। भारत में पाक उच्चायुक्त अब्दुल बासित बनाए जा सकते हैं पाकिस्तान के विदेश सचिव, अगले हफ्ते हो सकता है ऐलान। उत्तराखंड की औली में फिर बरसी जमकर बर्फ, सैलानियों ने उठाया स्कीइंग का मजा। बद्रीनाथ हेमकुंड साहिब में भी हुई झमाझम बारिश और बर्फबारी, जोशीमठ चमेली समेत चमोली समेत पहाड़ों से सटे इलाकों में फिर बढ़ी कड़ाके की सर्दी। ताजा बर्फबारी से ऋषिकेश में बढ़ी ठंड, स्कूली बच्चों को हो रही है काफी मुश्किल। जम्मू कश्मीर के उधमपुर में बारिश से कई जगह पर भूस्खलन, जम्मू श्रीनगर हाईवे हुआ बंद। दिल्ली में कल हुई बारिश से मौसम ने फिर ली करवट, आज भी एन सी आर में कई जगह बारिश का अनुमान। साइको किलर उद्यन को लेकर बांकुरा निकली पुलिस की टीम, बांकुरा की ही रहने वाली थी उद्यन का शिकार बनी उसकी गर्लफ्रेंड। भोपाल में चर्चित आकांक्षा मर्डर केस की तफ्तीश में आरोपी उद्यन दास को रायपुर लेकर पहुंची पुलिस, माता पिता की कब्रों की हुई खुदाई।
पुलिस के मुताबिक उदयन ने साल दो हज़ार ग्यारह में रायपुर में डी एस पी पद से रिटायर्ड अपनी मां और पिता का किया था कत्ल, घर में ही दफना दिया था शव। गर्लफ्रेंड आकांक्षा की हत्या के आरोपी उदयन ने घर बेचने के लालच में माता पिता की हत्या की बात कबूली। रायपुर में खुदाई में मिले सबूत। आकांक्षा की हत्या के बाद उदयन ने शव को घर में स्लैब बनाकर किया था दफन। नागालैंड में निकाय चुनावों में तैंतीस फीसदी महिला आरक्षण के मुद्दे पर प्रदर्शन हुआ हिंसक। राजधानी कोहिमा में कर्फ्यू लगाने की आई नौबत। दिल्ली पुलिस ने अमेरिकी महिला से छेड़खानी और ठगी के आरोप में एक शख्स हो गया गिरफ्तार। अफगान मूल का है आरोपी हमीदुल्ला। हमीदुल्ला ने अमेरिकी महिला को प्यार के जाल में फंसाकर निजी पलों का वीडियो बनाया और पैसे ऐंठे। बाद में एसिड अटैक और आतंकी गतिविधि में फंसाने की दी थी धमकी। राजस्थान के प्रतापगढ़ में बस स्टैंड पर एक महिला ने बच्ची को दिया जन्म, कॉल करने के बावजूद नहीं पहुंची एम्बुलेंस। करौली में एक नाबालिग लड़की को अगवा कर दो पड़ोसी लड़कों ने किया गैंग रेप, फरार हुए। दरभंगा पुलिस ने सात जुआरियों को किया गिरफ्तार, पैंतीस हजार कैश और नशीली दवाइयां बरामद। हाजीपुर के भगवानपुर में जालसाजों ने विश्वविद्यालय के नाम पर जमीन का किया अधिग्रहण, लेकिन किसानों को दिए गए चेक हुए बाउंस। जमीन हड़पे जाने से परेशान एक किसान ने की आत्मदाह की कोशिश, जालसाज जमीन का सौदा कर हुए फरार। हिसार में ऊंची जाति में शादी करने वाले दलित युवक की हत्या, रेलवे ट्रैक पर मिला शव, पत्नी के परिजनों ने लगाया आरोप। दिल्ली के पांडव नगर में चाचा पर सात साल की भतीजी के साथ रेप का आरोप, मां ने रंगे हाथ पकड़ा, आरोपी चाचा गिरफ्तार। पुणे में पत्नी और दो नाबालिग बेटियों की हत्या कर युवक ने की खुदकुशी, भारतीय विद्यापीठ इलाके में घर में मिले चार शव। पत्नी और बेटियों की हत्या कर खुदकुशी के मामले में पुलिस ने दर्ज किया केस, घटना की वजह का फिलहाल खुलासा नहीं। राजस्थान के भरतपुर में पानी निकासी को लेकर एक ही परिवार के दो पक्षों में जमकर चली लाठियां, आधा दर्जन लोग जख्मी, हमला करने वाले फरार।
दिल्ली में एक नौकरी पेशा लड़की को सरेआम अगवा करने की हुई कोशिश, आरोपियों ने दफ्तर जाने के लिए पिकअप का बहाना लेकर घर से बुलाया। जम्मू कश्मीर के कठुआ से लापता हुआ बी एस एफ जवान मनसा कीमा, सतानवे बटालियन का जवान बी ओ पी पानसर में था तैनात। मिजोरम का रहने वाला है लापता जवान मनसा, एक फरवरी से नहीं मिल रही खोज खबर, मड़ीन पुलिस चौकी में दर्ज कराई गई शिकायत। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर का युवक सऊदी अरब में फंसा, परिवार ने विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से की मदद की गुहार। रविंद्र कुमार मधेशिया नाम का शख्स चार साल पहले गया था सऊदी अरब, निजी कंपनी पर आरोप, रविंद्र के साथ काम करते हैं। अरुणाचल प्रदेश के उजाखू इलाके में एन एस सी एन का एक आतंकी ढेर, असम राइफल्स के साथ म्यांमार बॉर्डर पर हुई मुठभेड़ में मारा गया आतंकी। नागालैंड के निकाय चुनावों में तैंतीस फीसदी महिला आरक्षण के खिलाफ छिड़ा घमासान, हाईकोर्ट ने इसे दी है मंजूरी। असम के बक्सा इलाके में पांच तस्करों ने किया आत्मसमर्पण, सेना के हजुआ कैंप में किया सरेंडर। असम के बारपेटा में बेकी नदी के कहर से कई गांव प्रभावित, जानिया इलाके में करीब पचास परिवारों को छोड़ना पड़ा घर बार। असम के चिरांग में हुए गैंग रेप केस के दो आरोपियों को सात साल की सजा, साल दो हज़ार चौदह में वारदात को दिया था अंजाम। फरीदाबाद से चार दिन पहले लापता हुए व्यापारी का शव बरामद, लेन देन को लेकर की गई थी हत्या, पांच आरोपी गिरफ्तार। राजस्थान के चुरू में करीब चालीस लाख की अवैध शराब जब्त, दो शराब तस्कर गिरफ्तार। बिहार के बेतिया में नौ सौ बोतल अवैध शराब जब्त, पांच तस्कर गिरफ्तार। बिहार के दरभंगा में जुआखोरों पर पुलिस ने मारा छापा, सात लोगों को किया गिरफ्तार, पैंतीस हजार रुपए बरामद और बाइक जब्त। वडोदरा में दो छात्र गुटों में हुई झड़प, विदेश और वडोदरा। मिर्जापुर में तैनात ट्रेनी I S S Rajendra Pensia की पत्नी सुनीता की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत, गंगा में मिला शव। सुनीता पति के साथ शादी की सालगिरह मनाने मिर्जापुर पहुंची थी, दो दिन बाद थी सालगिरह, इससे पहले गंगा में डूबकर हुई मौत। अपहरणकर्ताओं की निशानदेही पर फरीदाबाद में नहर से बरामद हुआ एक कारोबारी का शव, चार दिन पहले फिरौती न मिलने पर हुई थी हत्या। आसनसोल के नीमतपुर में अपराधियों ने एक बिजनेसमैन पर किया फायर, दीवार में लगी गोली, बार खाली जाने पर हथियार के बट से किया घायल। ठाणे के मुरबाड में बुजुर्ग महिलाओं का अनोखा स्कूल, पचपन से लेकर नब्बे साल की उम्र वाली अड़तीस महिलाएं करती हैं पढ़ाई।
पटना में हुए एक मुशायरे में पहुंचे लालू प्रसाद यादव का दिखा शायराना अंदाज। मुनव्वर राणा के शेर से पीएम मोदी पर किया वार।
मोहब्बत में इन्हें आंसू बहाने नहीं आता, रह के बनारस में पान खाने नहीं।
बीमारी की वजह से मुशायरे में नहीं पहुंचे थे मुनव्वर राणा, लेकिन राहत इंदौरी ने अपने रोमानी शायरी अंदाज से बांधा समा।
अरे अकेले रह गए हैं शाख पर, गांव की सब तितलियों के हाथ पीले हो गए। क्या बात, वाह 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 वाह।
लालू प्रसाद यादव कराएंगे किडनी फेल छात्रा नंदिनी जायसवाल का इलाज। बिहार के स्वास्थ्य मंत्री तेज प्रताप और लालू से गुहार लगाने घर पहुंची थी छात्रा। नंदिनी की एक किडनी खराब है, परिवार वहन नहीं कर पा रहा खर्च। लालू यादव ने डायलिसिस की कराने और किडनी ट्रांसप्लांट में आने वाला खर्च उठाने का भरोसा दिया। छत्तीसगढ़ के कोरबा में कैंसर पीड़ित एक महिला के निधन पर उसकी चार बेटियों ने दी मुखाग्नि, खुद अर्थी उठाकर पहुंची थी शमशान। राजस्थान के झालावाड़ में मनाया गया बर्ड फेस्टिवल, झील और तालाबों में डेरा जमाए पक्षियों के एक सौ नवासी प्रजातियों को देखने जुटे लोग। हैदराबाद में हुआ फ्रेंडली क्रिकेट मुकाबला, टी आर एस नेताओं, कॉरपोरेट और टॉलीवुड की हस्तियों के बीच हुआ मैच। राजकोट में मैराथन के आयोजन में पहुंचे क्रिकेटर चेतेश्वर पुजारा, तिरसठ हजार लोगों के शामिल होने का दावा। गोल्फ के लिए हैदराबाद आए क्रिकेटर ब्रायन लारा ने विराट कोहली की जमकर तारीफ की, विश्व का सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज बताया। नौ फरवरी से हैदराबाद में शुरू होगा बांग्लादेश से इकलौता टेस्ट मुकाबला। विकेटकीपर रिद्धिमान साहा बोले, उनके उन्हें हल्के में आंकने की नहीं होगी गलती। डेविस कप में एशिया ओशनिया ग्रुप ए के पहले दौर में भांबरी और रामकुमार ने भारत को दिलाई अजेय बढ़त। रामकुमार ने न्यूजीलैंड के खिलाड़ी को सीधे सेट में हराया। योगी भांबरी ने स्टेडहम को सात पांच तीन छह छह चार से हराकर भारत की चार एक की लीड को रखा बरकरार। दो हज़ार चौबीस में होने वाले ओलंपिक और पैरालंपिक खेलों की मेजबानी के लिए पेरिस ने ठोका दावा। इंटरनेशनल ओलंपिक समिति के सामने की दावेदारी पेश। अफगानिस्तान पर टूटा बर्फीले तूफान का कहर, एवलांच में सौ से ज्यादा लोगों की मौत। एवलांच से अफगानिस्तान का नूरिस्तान हुआ बुरी तरह तबाह, बर्फीले तूफान में दफन हुए पचास लोग। वीजा मामले में अमेरिकी राष्ट्रपति को नापसंद गुजरा कोर्ट का फैसला, ट्रंप ने कहा उम्मीद नहीं थी कि जज अमेरिका को संकट में डालेंगे। चीन में हुए हैरतअंगेज हादसे की तस्वीर सामने आई, डिवाइडर से टकराने के बाद उड़े बेकाबू गाड़ी के परखच्चे। चीन के अनहोई में हाईवे में बना कारों का कब्रिस्तान, हादसे के बाद कई गाड़ियां एक एक कर आपस में भिड़ी।